हेलो फ्रेंड्स मैं निदी महता कुप केट होम विद निदी महता में आप सब का स्वागत करती है बनाएंगे ग्रिल्ड कीटो सैंडविच जो बहुत ही हेल्दी सैंडविच है और बहुत जल्दी बनके रेडि हो जाता है बहुत इजी रेसिपी है लग रहा है ना कितना स्क्राइब करिए बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि मेरी हर आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और अपने फैमली और फ्रेंड्स के साथ भी जरूर शेयर दीजिए अपने कीटो सैंडविच बनाने के लिए मैंने ये कुछ बचिटेबल्स ली हैं ये मै मैंने लिया है शिमला मिर्च यानि की कैपसिकम इसको भी मैंने बारिक चॉप कर लिया है सबजियों को हमें बहुत बारिक चॉप करना है अब चलिए इसकी स्टफिंग बनाना स्टार्ट करते हैं ये मैंने ले लिया है एक बाउल अग ये जितनी भी वेजिटेबल्स हमने ये दी थी ये सारी हम इस बाउल में डाल देंगे यह मै ने लिया है दो टेबल स्कून मेईवनिस ये इसमें डाल देते हैं 1 चमश नालेंगे इसमें टमैटो सॉस फोडा सा इसमें डालेंगे सॉल्ट Bonus में बहुत जादा नहीं डालेंगे यह मैंने 1 4th चमच के करीब salt डाला है इसमें 1 4th चमच ही मैं डाल रही हूँ इसमें black pepper powder एक चमच डालेंगे इसमें pizza seasoning 1 4th चमच चिली flakes और यह मैंने लिये हैं 2 cheese cubes और इसको हम इसमें grate करके डालेंगे अब हम इन सब चीजों को अच्छी तरह से mix कर लेंगे इस stuffing हमारी बन के रेटी है चलीए अब next process की तरफ चलते हैं यह मैंने लिया है 500 ग्राम पनीर अब हमें क्या करना है हमें इसके pieces करने है थोड़े thick pieces करेंगे बहुत पतले pieces नहीं करेंगे क्योंकि हम कोई bread use नहीं करने हैं इसमें हम stuffing भरेंगे अगर हम पतला पीस कर देंगे पनीर का तो वह sandwich हमारा जो है वह टूट भी सकता है यह मैंने पनीर के pieces करेंगे इस पे stuffing वाले material की इस तरह से लेयर लगा देंगे और इसके उपर हम दूसरा slice रखेंगे इसी तरह से यह दूसरा भी रेटी कर लेते हैं अज हम इसका जिसके वहाँ दोगा है तो यह मैंने ग्रिल पैन ले लिए है इस पे लगाएंगे हम थोड़ा सा बटर आ अगर पके पास गरिल पैन उन नहीं है तो आप इसको नॉन स्टिक पैन पर भी बना सकते हैं और यह सेंड़िच को हम इस पे रखेंगे क्या सको मैंने ने कर दिया कि इसको हमें medium आंच पर ग्रिल करना है इसायद से बटर लगा देंगे कि इसको प्लट देंगे उड्टिक इना बढ़िया लग रहा है मैं दूसरी साइट से जो हो गया है अब हम इसको निकाल लेटे हैं और यह हमारा keto grade sandwich ready है ती तहे से हम अपना दूसरा sandwich भी बना लेगे हमारी sandwiches बनके रेड़ी है चलिए अब हम इसकी cutting कर लेते हैं इसको इस तरह से knife से हलका हलका कट करेंगे एक sandwich के 4 pieces कर रहे हूं प्लेटिंग करने से पहले इस पर डाल देंगे थोड़ी सी पिजा सीजनिंग इससे इसका flavor और भी enhance हो जाएगा आपी मेरी इस recipe से एक बार ये keto sandwich जरूर बनाएगा और मुझे comment box में बताएगा कि आपको मेरा ये sandwich के जल्दी एक नई recipe के वीडियो के जर ये और भी हुआ आइएगा हुआ आपको मेरा तकर अलिएएगा और मुझे ऑली अड़ ओस्यायदा आएगा आपको मेरा आपको मेरा अजया खाएगा हुआ एक जरूर येशंगा नाएगा झाल येडिवागा